नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। चारा घोटाला के सबसे बड़े और अंतिम मामले डोरंडा कोषागार में आज कोर्ट की तरफ से फैसला सुनाया जाएगा। ऐसे में हर किसी की निगाहें इस कोर्ट के फैसले पर टिकी हुई है कि आखिर क्या फैसला कोर्ट सुनाएगा, क्या लालू प्रसाद यादव को जेल जाना पड़ेगा या जेल जाने से उन्हें राहत मिलेगी। हालांकि आपको बताएं कि इस वक्त लालू प्रसाद यादव जमानत पर चल रहे हैं। ऐसे में संभावना ये बन रही है कि लालू प्रसाद यादव को जेल जाना पड़ सकता है। ऐसे में क्या कुछ ताजा अपडेट इस मामले से जुड़ी हुई सामने आई है, किस तरह से कोर्ट की तरफ से फैसला सुनाया जाएगा और क्या कुछ तैयारी की जा रही है, इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि लालू प्रसाद से जुड़े पशुपालन घोटाले के 25 साल पुराने सबसे बड़े मामले आरसी सैतालीस ए बट्टे छियानवे में सीबीआई की विशेष न्यायाधीश एस के शशि की अदालत में आज फैसला सुनाया जाएगा। इस मामले में राजद अध्यक्ष और bihar के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव, जगदीश शर्मा, डॉक्टर आर के राणा, ध्रुव भगत समेत निन्यानवे आरोपित है। ऐसे में आज साढ़े दस बजे से अदालती कार्रवाई शुरू हो जाएगी। इसमें लालू प्रसाद सहित निन्यानवे आरोपित अदालत में पेश होंगे। बता दें कि इस मामले में दो आरोपित गंभीर रूप से बीमार हैं। ऐसे में दोनों उम्र दराज भी हैं, उसमें एक तो बेड पर है जबकि दूसरे चल फिर नहीं सकते, लेकिन उन्हें भी अदालत में सशरीर उपस्थित होने का आदेश दिया गया है। बता दें कि सिविल कोर्ट के अधिवक्ता ने कहा है कि काफी दिन बाद लालू प्रसाद यादव रांची आए हैं। कई लोग तो उनकी एक झलक पाने के लिए कोर्ट परिसर में भी आ जाएंगे। इसके कारण सिविल कोर्ट के दोनों गेट और नए बार भवन की ओर से प्रवेश द्वार पर सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है। तो जहां एक तरफ आज लालू प्रसाद यादव के जो है उसको लेकर अदालत फैसला सुनाएगी, तो वहीं कड़ी सुरक्षा का इंतजाम भी कोर्ट परिसर में किया गया है। और अगर हम सुनवाई की बात करें तो कोर्ट में जो सुनवाई है वो साढ़े दस बजे से शुरू हो रही है। ऐसे में आपको बताएं कि सीबीआई की कोर्ट की तरफ से जो बहस था वो पूरी कर ली गई है और लालू प्रसाद यादव ने भी अपने बचाव में कई तर्क सामने रखे हैं। ऐसे में हर किसी की निगाहें टिकी हुई है कि आखिर कोर्ट फैसला क्या सुनाती है, चाहे लालू प्रसाद यादव के परिवार वाले हैं, उनके चाहने वाले हो, उनके कार्यकर्ता हो या खुद लालू प्रसाद, हर कोई चिंतित है, परेशान है कि आखिर क्या फैसला कोर्ट की तरफ से सुनाया जाएगा। ऐसे में जो सुनवाई है वो साढ़े दस बजे से शुरू हो रही है। कोर्ट में तमाम जो सुरक्षा के इंतजाम है वो भी कर लिए गए हैं, क्योंकि लालू प्रसाद यादव एक बड़े चेहरे के तौर पे राजनेताओं में जाने जाते हैं। लोग उनकी एक झलक पाने को, उन्हें देखने को बेकरार रहते हैं और यही वजह है कि जो संभावना बन रही है कि कोर्ट में कई लोग भी वहां पे आ सकते हैं लालू प्रसाद यादव को देखने के लिए, उनसे मिलने के लिए, और इसी को लेकर जो है वो सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। हालांकि हमने वो तस्वीरें भी देखी कि जब लालू प्रसाद यादव रांची एयरपोर्ट पे उतरते हैं, किस भव्य तरीके से उनका स्वागत किया जाता है। कार्यकर्ताओं में जो उत्साह है, जो जोश है, वो भी देखने को मिल रहा है। ऐसे में इंतजार है कोर्ट के फैसले का। देखने वाली बात होती है कि कोर्ट क्या अंतिम फैसले लेती है और क्या लालू प्रसाद यादव को एक बार फिर जेल जाना पड़ता है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।